Dear students, after a long break, you are most welcome to my channel English Emotion और English classes by S B से। काफ़ी लंबा समय हो गया और Channel लगभग ऐसा लग रहा होगा सभी को कि शायद बंद है, लेकिन बंद नहीं है। कुछ ऐसी स्थितियाँ और परिस्थितियाँ जिनकी वजह से थोड़ा सा रोकना पड़ा। और आज ये आपकी वार्म अप क्लास है, एक स्टार्टिंग क्लास का ही है। थोड़ा सा एंटोनिम से मैं शुरू कर रहा हूँ और अब ये आपको कंटिन्यू आपको कंटेंट्स मिलेंगे और लाइव भी होगी और बोर्ड पर भी क्लासेस आपको मिलेंगी। तो जैसा भी हुआ हो, जैसा भी चलता रहा हो, अब शायद उस पर थोड़ा सा विराम और एक नए सेशन की स्टार्टिंग। तो without further delay let's start the video. और आप लोग uh, शायद मैं ये क्वेश्चन नहीं कर पाया जल्दी से कि सभी लोग कमेंट्स करके बताएंगे कि सब लोग कैसे हैं। उम्मीद है सब लोग अच्छे होंगे। इस uh, कुछ uh, समय अंतराल में बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हो गए, उनको जॉब मिल गई, जैसे कि बीच-बीच में खबर आती रही मुझे, तो बहुत अच्छी बात, उनको बहुत बहुत बधाई हो। और जो तैयारी कर रहे हैं सभी स्टूडेंट्स के लिए शुभकामनाएं, ऑल the best. और उम्मीद है सभी को जल्दी से अपना अपना डेस्टिनेशन मिलेगा, गोल मिलेगा। तो लगे रहिए और मेहनत करते रहिए। मेरी शुभकामनाएं हैं सभी के साथ। और मेरे Channel को उसी तरह से आप बिल्कुल सपोर्ट करिए और पूरी तरह से आगे बढ़ाइए जैसा कि पहले सभी लोग करते थे। और मैं सभी का आभारी इस बात पर हूँ कि ब्रेक होने के बावजूद भी सारे बच्चे Channel में जुड़े रहे और मेरे वीडियोस का इंतज़ार करते रहे। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और शुरू करते हैं आपका ये जो छोटा सा कंटेंट्स लिया है उसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो चलते हैं फिर नेक्स्ट आगे। देखिए ANTONYMS हैं, और मैं ये तो नहीं कहूँगा कि जो मैं आपको कंटेंट्स या ANTONYMS देने जा रहा हूँ वो यही आते हैं, हाँ, लेकिन इनमें से कुछ ना कुछ ज़रूर आ जाते हैं। चलिए चलते हैं।
ये पहला है आपका आ, जो कि लिया है एंटोनिम ऑफ एफ्लुएंट, ये एंटोनिम ऑफ फ्लुएंट है। और फ्लुएंट का मतलब होता है प्रवाहशील या धारा प्रवाह, जिसका एंटोनिम आपको लेना है। ये ध्यान रखिए कि ये एंटोनिम की क्लास है, ठीक है, ताकि बीच में बच्चे कंफ्यूज ना हों, इसलिए उनको बता देना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर एंटोनिम की क्लास लेंगे। तो देखिए डिग्रेडिंग लिखा है पहले, तो डिग्रेडिंग का मतलब अपमानजनक होता है। इनएप्रोप्रिएट का मतलब सभी जानते होंगे, अनुचित होता है। और हाल्टिंग का मतलब होता है, हाल्ट माने रुकना होता है। इनसेंसिटिव का मतलब होता है संवेदना शून्य, जैसे सेंसिटिव माने संवेदनशील होता है तो इनसेंसिटिव माने संवेदना शून्य होता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी रहेगा, चूँकि फ्लुएंट माने धारा प्रवाह होता है तो हाल्टिंग माने रुकावट होती है, इसलिए ऑप्शन आपका सी लिया जाएगा। इसके बाद चलते हैं, नेक्स्ट है आपका एंटोनिम ऑफ पब्लिक। तो पब्लिक का जैसे कहते हैं सार्वजनिक होता है, इसी तरह से रेडी माने तैयार, ये नहीं लिया जाएगा। और प्राइवेट माने निजी या व्यक्तिगत होता है। कॉमन माने सामान्य होता है और रिस्ट्रिक्टेड माने सीमित होता है, नियंत्रित होता है, ये भी नहीं होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका बी लिया जाएगा। इसके बाद है आपका एंटोनिम ऑफ एडेप्ट। तो एडेप्ट का मतलब सभी जानते होंगे प्रवीण या निपुण या चतुर होता है। इग्नोरेंस माने अज्ञानता होती है और लैक्यूना माने अभाव या कमी होती है। इनेप्ट का मतलब होता है आपका कलंक, सॉरी अयोग्य, इसका मतलब अयोग्य होता है। इनएक्सपीरियंस का मतलब जो होता है अनुभवहीन होता है या जिसमें अनुभव की कमी हो, अनुभवहीनता जिसको कह सकते हो, वैसे नाउन है ये, तो इसलिए ये तीनों आपके गलत हैं। अच्छा, एक बार मीनिंग और सुन लीजिए। इग्नोरेंस माने अज्ञानता, लक्यूना माने कमी या अभाव होता है, और एक्सपीरियंस इनएक्सपीरियंस माने अनुभवहीनता होती है, जिसमें अनुभव की कमी होती है। इनेप्ट माने जो आपका होता है अयोग्य होता है। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट है। इसके बाद अगला है फोर नंबर, ये आपका है टेंट। टेंट माने वैसे एक बीमारी होती है छूत की, तो उसी को गंदा भी कहते हैं, कलंक भी कहते हैं, धब्बा भी कहते हैं, मैलापन भी कह देते हैं, गंदगी कह देते हैं। कंस्ट्रक्ट माने निर्माण करना होता है, क्लियर माने स्पष्ट होता है, प्योरीफाई माने शुद्ध करना होता है और रिपेयर माने मरम्मत करना होता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि कौन सा सही होगा।
जो प्योरीफाई लिखा होता वो सही होगा। असल में होता ये है कि टेंट एक वर्ब भी है और नाउन भी है, एडजेक्टिव भी है। तो टेंट माने गंदा करना, धब्बा लगाना, कलंक लगाना, और ये प्योरीफाई माने होता है शुद्ध करना। तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है आपका फाइव नंबर, एंटोनिम ऑफ लिया गया रिलीज। रिलीज का मतलब होता है मुक्त करना। तो हाइड माने छिपाना, बरी माने दफनाना, क्लोज माने बंद करना, कन्फाइन माने कैद करना। तो यहाँ देखिए रिलीज माने मुक्त करना, रिहाई देना, तो हाइड माने छिपाना, बरी माने दफनाना, गाड़ना होता है, क्लोज माने बंद, कन्फाइन माने होता है कैद करना। तो यहाँ आपका ऑप्शन डी लेना चाहिए। और इसमें एक चीज़ तो है कि हम लोग इसको केवल सुन करके अपना अभ्यास कर सकते हैं, और बाकी तो इसमें बहुत सारे बच्चों को ज़्यादातर मीनिंग्स आती होंगी। तो मैंने पहले ही बोला है कि ये थोड़ा सा वार्म अप क्लास है जिसको हम एक मतलब Channel को एक स्टार्ट दे रहे हैं, और बाकी आपको जो कंटेंट्स मिलेंगे तो इसलिए मैं क्लास ये आज दे रहा हूँ कि देखें कितने लोग जो है जाग रहे हैं। जागने का मतलब समझ रहे हो ना कि मेरे कंटेंट से वीडियोस का वेट कर रहे थे और उन्हें लग रहा था कि नहीं सर की क्लास होनी चाहिए, तो इसलिए मैंने दिया हुआ है ये। बाकी आ, कुछ ऐसा ख़ास नहीं है, बट ये कि मीनिंग्स हैं और ये आपको कहीं ना कहीं पर आ, जो फ़ायदेमंद ज़रूर रहेंगी, आप इनका लाभ उठा सकेंगे। हॉस्टाइल माने शत्रुवत होता है, जॉयफुल माने प्रसन्नचित होता है, हेल्पफुल माने होता है सहायक या सहायता देने वाला, और इसके फ्रेंडली माने मित्रवत होता है, वायलेंट माने हिंसक होता है, जो उग्र होता है। तो यहाँ पर आपका सी नंबर का आना चाहिए, क्योंकि हॉस्टाइल माने शत्रुवत और फ्रेंडली माने मित्रवत, तो ऑप्शन यहाँ पे सी लिया जाएगा। इसके बाद है आपका सेवन नंबर रिडेंडेंट लिखा हुआ है। तो रिडेंडेंट का जो यहाँ पर ऑप्शन है वो थोड़ा सा ध्यान देना है। इसका मतलब आपका रिडेंडेंट माने आपका हो जाएगा निरर्थक या व्यर्थ। तो रिपेंटेंट लिखा हुआ है, सरप्लस लिखा है और सिंगुलर लिखा है और रिक्वायर्ड लिखा हुआ है। तो ये निरर्थक या व्यर्थ, बेकार, अनावश्यक आप ये कह सकते हो। और रिक्वायर्ड माने रिक्वायर्ड माने आवश्यक, ऑप्शन डी लिया जाएगा। यहाँ पर रिपेंटेंट माने पश्चाताप युक्त होता है, जो पछतावा करता है। सरप्लस माने बचत होती है, सिंगुलर माने अकेला होता है। तो यहाँ ऑप्शन डी लेना है आपको, रिक्वायर्ड माने आवश्यक। इसके बाद है नेक्स्ट नंबर जो कि कैलकुलेटिव लिखा है। कैलकुलेटिव माने होता है गणनात्मक। गणनात्मक जो बहुत मतलब आ, किसी चीज़ को एस्टिमेट करता है आ, या मान लीजिए उसको सोचता है, विचारता है, समझता है। तो कैलकुलेटिव का मतलब बहुत हिसाब किताब लगाने वाला, विचारपूर्ण जिसको कह सकते हैं, एक थॉटफुल या कंटेम्पलेटिव माइंड वाले व्यक्ति को आप कह सकते हैं। तो देखिए जैसे केयरफुल माने सावधान होता है, और डोसाइल माने विनम्र होता है, जेंटल माने सज्जन होता है, और नव माने होता है सीधा साधा, भोला भाला या अनुभवहीन कहते हो। अब यहाँ पर देखिए चार जब ऑप्शन दिए होते तो दो में कंफ्यूजन ज़रूर होता है। जेंटल माने सीधा साधा, ये नेचर से है, ये मतलब उसका नेचर रिलेटेड है, और ये उसका जो जिसको कहते हैं एप्टीट्यूड या नॉलेज का रिलेशन है, जहाँ से उसका एसोसिएशन है। तो नैब यहाँ पर ऑप्शन लिया जाएगा। उसका मतलब होता है अनुभवहीन या मतलब सीधा साधा भोला भाला, बहुत ज़्यादा सोच विचार नहीं कर पाता है वो। तो यहाँ पर ऑप्शन ए लेना है आपको, ये वाला नैव माने सीधा साधा या अनुभवहीन या भोला भाला, ये कह सकते हो। बहुत मीनिंग पूछी जाती है नैव की। इसके बाद है आपका नाइन नंबर, ठीक। यहाँ पर देखते हैं रिट्रेंच लिखा हुआ है, और रिट्रेंच का मतलब जो होता है वो होता है छटनी करना या कम करना। ये रिट्रेंच, छटनी करना, छांटना, हटाना किसी चीज़ को या कम करना। रिवैम्प लिखा है, रिवैम्प माने होता है अमेंडमेंट, जिसको हम सुधार कहते हैं। बेली लिखा हुआ, बेली माने होता है झूठा साबित करना, झुठलाना। डेविएट माने विचलित करना होता है। और ये जो आपका लिखा हुआ था रिक्रूट, तो रिक्रूट माने होता है भर्ती करना या नियुक्त करना। तो रिट्रेंच माने छटनी करना यानी हटाना, रिक्रूट माने भर्ती करना। ऑप्शन लिया जाएगा आपका डी। नेक्स्ट आपका है एमेच्योर। सभी जानते हैं एमेच्योर माने शौकीन होता है ना। तो नोविस माने नौसिखुआ, प्रोफेशनल माने व्यावसायिक, लवर माने प्रेम करने वाला, अप्रेंटिस माने भी नौसिखुआ होता है। तो एमेच्योर माने शौकीन, जो मतलब कोई काम शौक से करता है, यानी शौक है उसको करने का, पैशन है उसको करने का। नॉविस, लवर, अप्रेंटिस तो ये तो होगा नहीं, और ये आपका होगा बी नंबर। एक्चुअली ये आदमी व्यावसायिक तौर पर काम करता है, अर्थात काम करता है तो वो प्रोफेशन के पर्पज से करता है, ये शौक से करता है। तो एंटोनिम का मैटर है, इसलिए बी ऑप्शन आपका करेक्ट होना चाहिए।
इसके बाद आपका मिल गया नेफारियस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये काफ़ी पूछा जाता है इसमें। तो नेफारियस माने सभी जानते होंगे, वैसे ज़्यादातर बच्चे जानते होंगे दुष्ट होता है। अब जो फ्रेशर्स होंगे वो भले इसको कम जानते हों, जो इस साल अभी 2024 का एग्ज़ाम दे रखा है तो उनके लिए मीनिंग्स कुछ नई होगी, लेकिन उनको ये प्रिपेयर करना पड़ेगा क्योंकि अब उनको इसी तरह के वर्ड्स मिलने वाले हैं, तो उन्हें थोड़ा सा ज़्यादा लेबर करना पड़ेगा। बाकी जो तैयारी कर रहे हैं, रनिंग पर हैं, वो तो शायद ये पढ़ ही चुके होंगे। जो फ्रेशर्स हैं उनके लिए अभी से ये मतलब कंटेंट्स उनके लिए बड़ा यूजफुल रहेगा। धीरे धीरे जब कंटिन्यू बच्चा वीडियोस देखता है, वर्ड्स देखता है, बुक्स पढ़ता है, तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल इजी हो जाती हैं और बिल्कुल मतलब एक मतलब जनरल सिचुएशन पर आ जाती हैं, ये कॉमन लगने लगती हैं। तो नेफारियस माने दुष्ट होता है। और ऐसे वर्ड्स बहुत सारे इंटरमीडिएट के बुक्स या फिर अनसॉल्व्ड या फिर क्वेश्चन बैंक वगैरह में भी दिए रहते हैं। नेफारियस माने दुष्ट होता है, इविल माने बुरा होता है या बुराई होती है, प्लीजिंग माने होता है सुखद, जो सांत्वना या शांति या सुख प्रदान करता है, रोटन माने होता है सड़ा हुआ, और इन्फर्नल माने होता है राक्षसी या नारकीय। ठीक है, तो अब यहाँ पर कौन सा होगा? प्लीजिंग होगा, क्योंकि ये तो दुष्ट होता है जो पीड़ा देता है, प्लीजिंग माने सुख देता है, ये आपका बी पार्ट हो जाएगा। इसके बाद ट्वेल्व नंबर है एनालॉगस। एनालॉगस जो ट्वेल्व नंबर आपका दिया हुआ, इसके माने होता है अनुरूप या सदृश होता है, जिसको हम सिमिलर कह सकते हैं या फैमिलियर कह सकते हैं, जो मतलब किसी के समरूप बना हो, सदृश बना हो, उसको हम एनालॉगस कहते हैं। तो ये सिमिलर, ये तो आपका सिनोनिम हो गया। पैरेलल समांतर, जो कि उसी से यहाँ पर पैरेलल ये मैच करने लगा। और रिलेटेड माने संबंधित, तो ये भी कहीं ना कहीं उसका सिनोनिम बनता है। डिसएग्रीइंग, एग्री होता तो सिनोनिम ये भी हो जाता, लेकिन ये डिसएग्रीइंग है, जो सहमत नहीं हो रहा है। तो एनालॉगस का मतलब है कि समरूप, लेकिन ये कह रहा है कि असमरूप, अर्थात उससे मैच नहीं कर रहा है, तो ये मिसमैच करता हुआ है वर्ड, इसलिए आपका ऑप्शन डी रहेगा, यानी ये वाला रहेगा।
और इसके बाद है आपका thirteen number antonym of baffling. तो ये बैफलिंग क्या होता है? बैफलिंग आपका होता है रहस्यमयी या फिर चौंकाने वाला, एकदम शॉकिंग, वही होता है बैफलिंग। तो ये पजलिंग चौंकाने वाला, ये तो उसका सिनोनिम ही बन रहा है। और इसके बाद है कॉम्प्रिहेंसिबल। कॉम्प्रिहेंसिबल का मतलब होता है जो अंडरस्टैंडिंग होता है, अंडरस्टूड होता है, कॉम्प्रिहेंसिव होता है, जो समझ में आए। मिस्टिफाइंग माने रहस्यमयी होता है, अनक्लियर माने अस्पष्ट होता है। तो देखिए इस पजलिंग और मिस्टिफाइंग और अनक्लियर ये एक ही जैसा सेंस दे रहे हैं, तीनों ऐसे हैं जो रहस्यमयी है, अस्पष्ट है। लेकिन जो कॉम्प्रिहेंसिबल है ये आपका एंटोनिम इसका सही होगा बी का। वजह ये है कि ये बैफलिंग माने रहस्यमयी, ये समझ में नहीं आएगा, मिस्टिफाइंग, अनक्लियर, पजलिंग सब एक हो, और ये समझ में आ रहा है यानी कॉम्प्रिहेंसिबल, जो मतलब हमें ए, हम कह सकते हैं कि ए, वो हमारे अप्रोच में हो सकता है, तो इसलिए कॉम्प्रिहेंसिबल बी पार्ट आपका यहाँ सही लिया जाएगा। इसके बाद चलते हैं आपको नेक्स्ट नंबर है, वो है आपका फोर्टीन और स्क्वाल लिखा है। और स्क्वाल देखिए यहाँ पर जो लिखा हुआ है आपके लिए थोड़ा सा नया होगा। स्क्वाल माने आंधी, तूफान, हवा का झोंका, या फिर इसका जो सामान्य अर्थ जो होना चाहिए वो होना चाहिए कोलाहल, बहुत मतलब आंधी तूफान चले तो वो बहुत ज़्यादा मतलब शोर शराबा, हलचल जिसको एक प्रकार से कह सकते हो, वो स्क्वाल है। तो विंड माने हवा हो गया, स्क्रीम माने चिल्लाना हो गया, क्राई माने चिल्लाना हो गया, ये सभी जो है इसको कहीं ना कहीं सपोर्ट करते हैं, पर ये सपोर्ट नहीं करता है। पीस माने शांति, यहाँ पर कोई कोलाहल का भाव नहीं है, चीखने चिल्लाने का भाव नहीं है, इसलिए स्क्वाल का जो एंटोनिम होगा वो पीस होगा। देखो मीनिंग नहीं आती है तो प्रॉब्लम होती है, आती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अच्छा, इसमें ऑप्शन में क्या होता है कि कोई भी चीज़ जैसे हमको चार शब्द हैं, चार में अगर दो कम से कम आती है तो नाइन्टी परसेंट चांसेस रहते हैं कि सही हो जाता है। तीन आती हैं तब तो पक्का हो गया, चारों आती हैं तो फिर बहुत ज़्यादा श्योर हो गया, और एक आती है तो डिस्टर्ब हो जाएगा मैटर, चारों आती हैं तो फिर समझो कि वो हाथ से चला ही जाएगा। और competition में एक एक मीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एक्सटेंट जो लिखा हुआ है, एक्सटेंट का मतलब जो होता है वो होता है वर्तमान या फिर प्रचलित। एक्सटेंट प्रचलित या वर्तमान जो अभी चल रहा हो या बिल्कुल पूरी तरह से फोकस में हो, चलन में हो, ठीक है, उसको कहते हैं जिसको हम कह सकते हैं प्रचलन में है, वो इनवॉक जिसको कहते हैं कि इडियम होता है चलन में। अच्छा, एक्सटिंक्ट माने लुप्त होता है, प्रेजेंट माने वर्तमान, इमीडिएट माने तुरंत होता है, अराउंड माने आसपास होता है। ये तीनों अगर देखे जाएँ तो कहीं ना कहीं पर जैसे आसपास है मतलब है, इमीडिएट तत्काल मतलब तुरंत, जैसे जिसको कहते हैं तत्पर है बिल्कुल, यानी तो वो भी हो सकता है। और प्रेजेंट तो मतलब है, एक्सटिंक्ट माने लुप्त होता है यानी गायब होता है, इसलिए ऑप्शन आपका ए सही रहेगा यहाँ पे। अच्छा, तो आज मैंने पंद्रह ही लिए थे और क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा होना नहीं चाहिए इसलिए मैंने शॉर्ट वीडियो बनाने का पहले सोचा था, बहुत बड़ा नहीं और इतने ही पर्याप्त हैं। अब अगले कंटेंट से आपको ठीक-ठाक मिलना शुरू हो जाएगा, फिर मैं धीरे से आपकी लाइव क्लास भी स्टार्ट करूँगा और बोर्ड वाली क्लास भी आएगी, सब तरह से धीरे से स्टार्ट किया जाएगा। और पहले तो यही है कि सब चूँकि सोए हुए थे और चैनल भी मेरा सोया था, तो इसलिए मैंने सोचा कि थोड़ा सा पहले हलचल, थोड़ा सा नींद खुले सभी की, जगा दें कि नहीं चैनल स्टार्ट हो गया। तो सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ और आप अभी तक सभी लोग मेरे चैनल में जुड़े रहे, इसके लिए मैं एक बार सभी को फिर से आभार व्यक्त करता हूँ और सभी को धन्यवाद देता हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक सभी को बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद, शुभकामनाएं, all the best, good night.